Hello students, welcome you all my YouTube channel Sharma study house. बच्चों, हमने जैसे आप सबको पता है, sikkim project को लेकर, सिक्किम को लेकर हर स्कूल में प्रोजेक्ट्स बनाए जा रहे हैं, फाइल्स बनाई जा रही हैं, ऑडियो वीडियो क्लिप्स बनवाई जा रही हैं। और ये ना कि आपके स्कूल में, ये ऑल ओवर इंडिया में कराया जा रहा है ये काम, ये बड़े लेवल पर काम चल रहा है। तो अभी लास्ट वीडियो जो मैंने आपके लिए डाली थी वो सिक्किम प्रोजेक्ट की फ़ाइल थी जो इंग्लिश में थी, और जो आज हम करने वाले हैं ये हमारी हिंदी में होगी। जो बच्चे इंग्लिश में नहीं बनाना चाहते वो अपनी फ़ाइल हिंदी में बनाएंगे, और सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक्स जो इसमें आने हैं सिक्किम के, sikkim project में, वो मैंने आपकी इस फाइल में डाल दिए हैं। और ये फाइल आपकी 5th class से लेकर 12th class के बच्चे तक सबके लिए है। जो बच्चे 5th class के हैं वो कम मैटर लिखेंगे, और जो 12th class वो पिक्चर ज़्यादा लगाएंगे। जो छोटी क्लासेस के बच्चे हैं वो पिक्चर से अपनी फाइल्स को अट्रैक्टिव कर लेंगे, या ए थ्री साइज़ की जो भी उन्हें शीट बनानी है, डेकोरेट करनी है, जैसे उनकी टीचर ने बोला है उसे डेकोरेट कर लेंगे। और जो बड़ी क्लासेस के बच्चे हैं वो पूरी फाइल अपनी कंप्लीट करेंगे, क्योंकि आपको मालूम है इसके आपको मार्क्स मिलने वाले हैं अलग से। तो ये पर्टिकुलर बच्चे को बनानी ज़रूरी है, तो सभी बच्चे इसको बनाएंगे। तो स्टार्टिंग हम कैसे करेंगे, सबसे पहले देखिए, सबसे पहले हम अपने स्कूल का नाम लिखेंगे। आपके स्कूल का जो भी नाम है, राजकीय सर्वोदय कन्या विद्यालय, बाल विद्यालय, जहाँ भी है, यमुना विहार, दिल्ली 94, वटेवर जो भी आपका एड्रेस है आप उसको डालेंगे। उसके बाद आप लिखेंगे सिक्किम राज्य प्रोजेक्ट फाइल। आपका हमारा ये हो गया हमारा टॉपिक। ये हमारा फर्स्ट पेज पेज पर आ जाएगा जो फ्रंट पेज है। एंड आफ्टर that आपका नाम आ, नाम आएगा, आपका नाम जो भी है अपना नाम लिखेंगे, कक्षा लिखेंगे tenth, eleven, twelfth, fifth, six, seven जो भी आपकी क्लास है, रोल नंबर लिखेंगे, और विषय लिखेंगे sikkim project file, और सब्जेक्ट टीचर का नाम लिखेंगे जो भी आपकी सब्जेक्ट टीचर हैं हिंदी की। क्योंकि कुछ स्कूल्स में ऐसा हो रहा है सब्जेक्ट टीचर्स अलग-अलग, सब टीचर्स को अलग-अलग, कोई मैथ का बना रहा है sikkim project, कोई साइंस में बना रहा है, कोई हिंदी में बना रहा है। तो हमारा हिंदी का है तो जो भी आपकी हिंदी की टीचर हैं आप उनका नाम लिख लेंगे या अपनी क्लास टीचर का नाम लिखेंगे, ये आपके लिए ऑप्शनल है। इसके बाद हम शुरू करते हैं कंटेंट टेबल। देखिए, आप जब भी कॉपी में कुछ काम शुरू करते हैं तो पहले इंडेक्स बनाते हैं, तो वही इंडेक्स ये कंटेंट टेबल है, जो भी हमने कंटेंट डाला है उसको विषय वस्तु आप जैसे लिखते हैं हिंदी में तो इसको लिखेंगे। जो जो हमने अपनी फाइल में किया है, जो जो टॉपिक हमने डाले हैं वो उनका हमें यहाँ पर एक तरह से परिचय देना है, उनको हम लिखना है। तो सबसे पहले सिक्किम परिचय, इसकी भौगोलिक स्थिति के बारे में। नंबर 2, सिक्किम की प्रमुख जलधाराएं।
सिक्किम के पर्यटक स्थल, सिक्किम की संस्कृति, वेशभूषा और खान पान, प्रमुख त्यौहार, कृषि एवं उद्योग। देखिए बच्चे, इसमें सारा सिक्किम का, सिक्किम राज्य का इसमें सारा ही इंट्रोडक्शन, इसका परिचय आ गया है। वहाँ के पर्यटक स्थल, वहाँ की संस्कृति, सबको हमने इसमें ले लिया है। अब जिस जिस सीक्वेंस में हमने इन्हें यहाँ पर लिखा है उसी सीक्वेंस में अपनी फाइल में हम लगाएंगे। आपको पता है फाइल जो बनेगी एक तरफ लाइन होंगी पेज में और एक तरफ प्लेन पेज होगा। जो प्लेन पेज होगा हम उसकी तरह उस पर पिक्चर लगाएंगे और जो लाइन वाले पेज पर हम अपना कंटेंट लिखेंगे। तो सबसे पहले हमने लिखा सिक्किम परिचय। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, अपने लेफ्ट हैंड जो हमारे उल्टे हाथ पर जो पेज प्लेन पेज है उस पर हम क्या करेंगे, ये सिक्किम का एक मैप लगा देंगे। देखिए जो बच्चे बना सकते हैं वेल एंड गुड, जो नहीं बना सकते वो इसे गूगल से प्रिंट आउट निकलवा के इसको पेस्ट कर सकते हैं। देखिए आप भारत की स्थिति को देख, भारत में सिक्किम की स्थिति को देखें, देख रहे हैं, यहाँ पर सिक्किम है, यहाँ नेपाल और चीन है, तो इसके बॉर्डर पर यहाँ पर ये जहाँ सर्कल हो रखा है ये देखिए ये सिक्किम है और ये सिक्किम का मैप है हमारा। इसकी राजधानी जो है गंगटोक है और ये इसके देखिए उत्तरी सिक्किम, पश्चिमी सिक्किम, दक्षिणी सिक्किम और ये पूर्वी सिक्किम, ये यहाँ पर इसका लेफ्ट राइट साइड दिखा रखा है। तो इसका सबसे पहले ये हमें पेस्ट करना सबसे ज़रूरी है। तो लेफ्ट हैंड साइड इसको पेस्ट करेंगे और राइट हैंड साइड हम क्या लिखेंगे, हमें ये लिखना है सिक्किम। सिक्किम सिक्किम को सिक्किम भारत के, ये तो ये सिक्किम पहले से सिक्किम बोला जाता था, तो भारत के पूर्व आपको पता है देखिए ये यहाँ पर स्थित है, भारत का पूर्वी एरिया है। तो भारत के पूर्वोत्तर भाग में स्थित एक पर्वतीय राज्य है। अंगूठे के आकार का यह राज्य पश्चिम में नेपाल और उत्तर में पूर्व में चीन पूर्व उत्तर तथा पूर्व में चीनी तिब्बत स्वायत्त क्षेत्र से दक्षिण पूर्व में भूटान से लगा हुआ है। ये यानी कि उत्तर पूर्व में चीन से और दक्षिण पूर्व में भूटान से लगा हुआ है। भारत का पश्चिम बंगाल राज्य इसके दक्षिण में है। देखिए अंग्रेजी, गो, गोखा, खास, गोरखा, खस भाषा, लेप्चा, भूटिया, लिम्बू तथा हिंदी आधारित भाषाएं हैं। यहाँ की ये भाषाएं हैं। हिंदू तथा ब्रजयान बौद्ध धर्म सिक्किम के प्रमुख धर्म हैं। हिंदू, वज्रयान धर्म, बौद्ध धर्म वहाँ के जो मेन धर्म है। गंगटोक वहाँ की राजधानी है और सबसे बड़ा शहर भी है। तो हमने उल्टे हाथ पर ये ये पेस्ट किया और सीधे हाथ पर हमने ये लिख दिया, तो हमारा एक पेज हो जाता है। फाइल के नेक्स्ट पेज पर लिखेंगे हम भारत सिक्किम की प्रमुख जलधारा। तो इसकी जलधारा के पेज पर हम जो लाइनिंग वाला पेज है उस पर लिखेंगे रंगपो नदी। रंगपो नदी सिक्किम की, सिक्किम राज्य की नदी है। ये तीस्ता नदी की एक महत्वपूर्ण उपनदी है। तीस्ता एक बड़ी नदी है, उसकी उपनदी है ये रंगपो नदी। सिंगपो सिक्किम का रंगपो नगर जो वहाँ पर एक रंगपो नगर है, इसी के उत्तरी किनारे पर बसा हुआ है और रंगपो के समीप ही संगम तीस्ता नदी से होता है। यहाँ सिक्किम राज्य के पूर्व सिक्किम जिले की सीमा पश्चिम राज्य बंगाल पश्चिम बंगाल राज्य के दार्जिलिंग ज़िले के साथ सटी है। यानी कि सिक्किम का जो पूर्वी एरिया है वो पश्चिम बंगाल राज्य के दार्जिलिंग, जो वहाँ का जो दार्जिलिंग है उससे सटी हुई, दार्जिलिंग ज़िले से सटी हुई है। रंगपो नदी का आरंभ रंगपो चू नामक एक पर्वतीय जलधारा से हुआ, यानी कि जैसे कि वो जो उसका जो उद्गम स्थल है वो रंगपो चू नामक एक पर्वतीय जलधारा है। तो हमने सीधे हाथ पे लिखे और उल्टे हाथ पर हम इस नदी की फ़ोटो यहाँ पर लगा सकते हैं कुछ इस तरह से। देखिए नदी की पिक्चर लगाई गई है। पिक्चर लगाने से आपकी फ़ाइल जो है वो बहुत ही खूबसूरत बनेगी और आपको मार्क्स भी अच्छे मिलेंगे और आपकी टीचर आपसे इम्प्रेस होंगी। अब देखिए सिक्किम के पर्यटक स्थल, सिक्किम में कौन कौन से घूमने की जगह कौन कौन सी हैं, तो देखिए सिक्किम पर्यटक, सिक्किम के पर्यटन पर्वतों के राजा हिमालय के नीचे इलाके में स्थित है सिक्किम। ये पर्वतों का राज्य जो हिमालय है उसके नीचे इलाके में हमारा सिक्किम स्थित है। यह राज्य तो छोटा है लेकिन यहाँ के नज़ारे लाजवाब हैं। आपको पता है सबसे छोटा राज्य भारत का कौन सा है? गोवा। और उसके बाद यानी कि गोवा से थोड़ा सा बड़ा है सिक्किम। तो छोटा सा है लेकिन यहाँ की खूबसूरती बहुत बहुत ज़्यादा है। इसकी खूबसूरती की वजह इसे अक्सर पूर्व का स्विट्ज़रलैंड भी कहा जाता है। तो सिक्किम को क्या क्या कहा जाता है? पूर्वी एरिया, भारत के पूर्वी एरिया का स्विट्ज़रलैंड। सिक्किम की यात्रा आपको बर्फ़ से ढकी पहाड़ियों, अल्पाइन की मोटी लकड़ियों से ढके रोलिंग स्कॉल्प्स की जगह ले जाएगी। सीधी चढ़ाई वाली चोटियों तथा तंग घाटियाँ, बर्फ़ में ढका इलाका, यही तो सिक्किम है। यानी कि आप इसमें आपको सिक्किम को अच्छी तरह से डिस्क्राइब कर दिया गया है कि किस तरह से वहाँ पर बर्फ़ ढकी होती है, चारों तरफ बर्फ़ ही बर्फ़ होती है और आपको बहुत ही मंत्रमुग्ध करेगी। तो आपने ये लिख दिया। आगे देखेंगे बादलों का आपसी खेल और नीलमणि जैसे आकाश में पर्वतों की चोटियाँ देखना तो सिक्किम की यात्रा जरूर करें। अगर आप कभी सिक्किम जाओगे तो आकाश में पर्वतों की चोटियों को देखकर आपको ऐसे लगेगा जैसे नीले आकाश में मणि की तरह वाइट वाइट आपको ये सफ़ेद सफ़ेद बादल दिखेंगे। माउंट कंचनजंगा को ही लीजिए, सूर्योदय होते ही इसकी किरणें सुनहरी होकर ज़मीन से टकराती हैं। यह दुनिया की तीसरी सबसे ऊंची चोटी है। जो माउंट कंचनजंगा है दुनिया की सब तीसरी सबसे ऊंची चोटियों में से एक है और इसे धरती का देव, इसे धरती की देव देवता भी कहा जाता है। चोटी है और इसे धरती का देवता भी कहा जाता है। तो आप इस सबको लिखेंगे पर्यटक स्थल में और एक साइड में देखिए ये पिक्चर लगा देंगे। ये बनाई तो जाएंगी नहीं, आप इन्हें गूगल की सहायता से इन्हें प्रिंट प्रिंट करा के इन्हें आप निकलवा सकते हैं किसी भी साइबर कैफ़े से। तो देखिए ये पर्यटक स्थल है, आप इनको फ़ोटो लेफ्ट साइड पे लगाएंगे तो आपकी फाइल्स अट्रैक्टिव बनेगी। अब हम करते हैं सिक्किम की संस्कृति। इस राज्य के आकर्षण से कोई भी दूर नहीं रह सकता, इतना सुंदर है कि इसका आकर्षण हर किसी को अपनी तरफ खींचता है। वास्तव में सिक्किम में सिक्किम न केवल अपनी प्राकृतिक सुंदरता के साथ बल्कि अपनी कला और शिल्प के साथ भी बहुत लोकप्रिय है। सुंदर ही नहीं है, इसके बाद वहाँ की कला और संस्कृति भी अपनी एक अलग पहचान रखती हैं। नृत्य सिक्किम की सांस्कृतिक विरासतों अपने पारंपरिक लोक नृत्यों में से व्यक्त की जाती है। यहाँ की जो संस्कृति है, यहाँ के डांस से, यहाँ के नृत्य से इसकी संस्कृति इससे बहुत अच्छे से देखने को मिलती है। सिक्किम में कई जातियाँ, जनजातियाँ और दिलचस्प लोक नृत्य भी हैं। यहाँ पर देखो जातियाँ, जनजातियाँ भी हैं और यहाँ का लोक नृत्य कहाँ, कहीं की संस्कृति होती ही क्या है, वहाँ का नृत्य, वहाँ के लोग, वहाँ की जाति, वहाँ के धर्म, वहाँ का खान पान और वहाँ के वेशभूषा, ये सब मिलाकर वहाँ की संस्कृति बनती है। तो ये संस्कृति में लिख देंगे और मैंने आगे पिक्चर लगाई है, देखिए ये आप इसको पेस्ट कर सकते हैं। आफ्टर that आते हैं हम इसके बाद हम वेशभूषा और खान पान, वहाँ की वेशभूषा देखिए। लेप्चा पुरुषों की पारंपरिक वेशभूषा वेशभूषा थोको सॉरी थोकोरो दम है, जिसमें एक सफ़ेद पजामा, इसे येंथ से एक लेप्चा शर्ट और शंबो टोपी शामिल है इसमें। सिक्किम के अन्य प्रमुख समूह नेपाली ने अपनी वेशभूषा में संस्कृति को बनाए रखा है। नेपाली जो लोग हैं वो अपनी अलग वेशभूषा पहनते हैं। नेपाली पुरुष, देखिए यहाँ की वेशभूषा के मैंने कुछ पिक्चर लगाई हुई हैं। चूड़ीदार पजामा, एक शर्ट और एक दौरा नाम की शर्ट जो कि दौरा नाम से जानी जाती है, ऊपर से सुरवल पहनते हैं। जो नेपाली लोग होते हैं वो ये पहनते हैं और बाकी लोग जो ऊपर जो बताया था ये पहनते हैं। तो देखिए यहाँ की वेशभूषा मैंने ले पिक्चर लगी हुई है इसमें, देखिए कितनी सारी पिक्चर है। इसमें लेडीज़ का भी कपड़े दिखाए गए हैं, जेंट्स के भी कपड़े दिखाए गए हैं। जो हम सब पहनते हैं उन सबसे कुछ अलग ही ड्रेस है इनकी। तो इनकी ड्रेस को अलग अलग दिखाने के लिए आप इन पिक्चर्स को अलग अलग भी दिखा सकते हैं। ये आठ दस छः सात पिक्चर हैं, आप इनको लगाकर एक ही या तो अलग अलग करके लगाइए या कंबाइन करके लगा लीजिए, आपकी इससे पिक्चर वहाँ की वेशभूषा शो हो जाएगी। क्योंकि अगर हम किसी चीज़ को देखकर समझते हैं तो हमें याद रहती है। तो अगर आपको, आप अगर पिक्चर लगाओगे, पिक्चर देखोगे तो कहीं भी आप ऐसे लोगों को देखोगे तो आप समझ जाओगे कि ऐसी ड्रेस पहने हुए कि ये सिक्किम के लोग हैं। अब वहाँ के खान पीन देखिए, खान पीन में आपको मोमोज जो सभी का फेवरेट है, मोमोज, नूडल्स हैं, ये वहाँ का स्ट्रीट फूड है। ये वाला वहाँ का स्ट्रीट फूड है जो वहाँ की, ये देखिए वहाँ पर मतलब हर जगह पाया जाता है। मोमोज़ वहाँ का फेमस है, मोस्ट इम्पोर्टेंट। और ये नूडल्स हैं, ये थाली है वहाँ की, ये देखिए ये सब वहाँ का खाना है। तो आप खाने की, जब आप खाने की उस वो करेंगे, खाने के फाइल मतलब लिखेंगे खाने के बारे में, तो लेफ्ट हैंड साइड इस चीज़ को, इन खाने की जो डिशेज़ हैं इनको आप पेस्ट कर देंगे इनके पिक्चर्स को और इनके बारे में लिखना है। देखिए सिक्किम जाएँ तो इन चीज़ों को टेस्ट करना ना भूलें। क्या क्या? सिक्किम के मोमोज़ एक दूसरे के बिना अधूरे हैं। सिक्किम और सिक्किम के मोमोज़ एक दूसरे के बिना अधूरे हैं, यानी कि अगर आप सिक्किम जाओगे तो मोमोज़ वहीं से शुरू होते हैं और मोमोज़ खाना खाना वहाँ के ना भूलें। सिक्किम में मिलने वाले मोमोज़ इतने टेस्टी होते हैं कि शायद इन्हें टेस्टी मोमोज़ आप आपने अपने पूरे जीवन में भी नहीं खाए होंगे। इतने टेस्टी होते हैं मोमोज़। आप मोमोज़ तो यहाँ भी खाते हैं, लेकिन वहाँ के मोमोज़ इतने टेस्टी होते हैं कि आपने कभी नहीं खाए होंगे।
तिब्बती ओरिजिन का माना जाने वाला मोमो सिक्किम की लाइफलाइन है। देखिए, वहाँ का जो मोमो जो तिब्बती बनाते हैं ओरिजिन तिब्बती, जो तिब्बतियों ने बनाना शुरू किया, वो वहाँ की लाइफ लाइन है, यानी कि सबसे मेन फ़ूड है। हालाँकि बहुत मेन फ़ूड है, देखिए थाली है, इसमें बहुत सारे पिक्चर दिखाए गए हैं, लेकिन जो मेन फ़ूड की बात की गई है तो मोमोज़ है वहाँ का। अब आ जाते हैं प्रमुख त्यौहार। देखिए, सिक्किम के प्रमुख रूप से भूटिया, लेप्चा और नेपाली समुदाय के लोग रहते हैं। सिक्किम में क्या कौन कौन रहते हैं? भूटिया जनजाति हैं, जाति जनजाति है वहाँ की। भूटिया, लेप्चा, नेपाली समुदाय के लोग रहते हैं। माघी संक्रांति, दुर्गा पूजा, मकर संक्रांति जो चौदह जनवरी को मनाई जाती है, दुर्गा पूजा, लक्ष्मी पूजा, चैत्र देसाई, रामनवमी, दसई त्यौहार, सोनम लोसुंग, नामसुंग, तेंदोंग, हलोरुंग फोर्ट, तेंदोंग पर्वत की पूजा, लोसर तिब्बती नववर्ष, ये वहाँ के प्रमुख त्यौहार हैं। हर राज्य के अपने अलग अलग त्यौहार होते हैं तो ये वहाँ के प्रमुख त्यौहार हैं। अब हम देख लेते हैं सिक्किम का लोक नृत्य। सिक्किम के लोक नृत्यों में छू फाट नृत्य, छू फाट नृत्य, सिक्किमारी, सिंघई जाम या स्नो लायन डांस, यॉक छाम, डेंगजोंग नैना, तौशी योंगकोंग योंगकोंग नृत्य, खुंगरी नाच, चुटके नाच, मरूनी नाच आदि सम्मिलित हैं। वहाँ के ये डांस फॉर्म हैं जो वहाँ पर परफॉर्म की जाती हैं। तो डांस फॉर्म के साथ साथ और आपके प्रमुख त्योहारों के साथ साथ आप यहाँ पर देखिए डांस फॉर्म सारे दिए गए हैं। ये आठ दस पिक्चर मैंने एक साथ कंबाइंड करके पेस्ट की हैं। आप चाहें तो इन्हें अलग अलग गूगल से निकलवा सकते हैं, जिसमें वहाँ के डांस फॉर्म को शो होते हैं कि वहाँ के डांस फॉर्म हैं ये। तो आप इनको पिक्चर को लेफ़्ट हैंड साइड फ़ाइल के पेस्ट कर लेंगे, क्योंकि ये बनाई नहीं जा सकती। अगर आप बना सकते हो दैट्स गुड, आप इन्हें पेस्ट करेंगे, इससे आपकी फ़ाइल पिक्टोरियल होकर आपको पता है सुंदर ही दिखेगी। अब वहाँ की कृषि और उद्योग है, वहाँ का देखिए जब लोग रहते हैं तो किस चीज़ पर अपना जीवन यापन करते हैं, क्या क्या कृषि और उद्योग हैं। सिक्किम की अर्थव्यवस्था मूलतः कृषि प्रधान है, यानी कि वहाँ पर सबसे ज़्यादा खेती होती है। राज्य की सिक्सटी यानी कि चौंसठ प्रतिशत से अधिक जनसंख्या जीवन यापन के लिए कृषि पर निर्भर है, यानी कि लोग वहाँ पर सिक्सटी फोर परसेंट लोग खेती करते हैं। सिक्किम में कृषि योग्य भूमि लगभग one lakh nine thousand hectare है, एक लाख नब्बे नौ हज़ार हेक्टेयर भूमि है। और कुल क्षेत्र जो है वहाँ का, जो कुल क्षेत्र की पंद्रह पॉइंट थ्री सिक्स परसेंट है, क्योंकि पंद्रह परसेंट इसलिए क्योंकि वो पहाड़ी क्षेत्र है, वहाँ पर पहाड़ ज़्यादा हैं, समतल क्षेत्र कम है, तो इसलिए कृषि के लिए कमी भूमि है। मक्का, चावल, गेहूँ, आलू, बड़ी इलायची, अदरक और संतरा यहाँ के प्रमुख फसल हैं। सिक्किम देश में बड़ी इलायची का सबसे अधिक उत्पादन करने वाला राज्य है, यानी कि अगर आपसे ये पूछा जाए कि सब बड़ी इलायची सबसे ज़्यादा कहाँ उपजाई जाती है तो सिक्किम में। और अधिकांश भूभाग में इलायची का उत्पादन होता है। अदरक, आलू, संतरा तथा गैर मौसमी सब्ज़ी यहाँ की अन्य नकदी फसल हैं। तो ये वहाँ की कृषि हो गई। और उद्योग में देखिए, हालांकि सिक्किम का औद्योगिक रूप से पिछड़ा राज्य घोषित किया गया है, यानी कि वहाँ ज़्यादा उद्योग नहीं है, लेकिन कई सदियों पहले यहाँ दस्तकारी आधारित परंपरागत सिक्किम कुटीर उद्योग रहे हैं। लेप्चा लोग बांस के सामान, लकड़ी के सामान, धागा बुनाई और गलीचे की बुनाई परंपरागत तरीकों से बड़ी कुशलता से करते थे। वहीं भूटिया लोगों को गलीचा और कंबल बुनाई का प्राचीन तिब्बती पद्धति में महारत हासिल है, यानी कि वहाँ पर कंबल की बुनाई होती है तथा नेपालियों द्वारा निर्मित धातु तथा चांदी की लकड़ी के समान कारीगर से अपना महत्व है। यहाँ पर लोग धातु से चीज़ें बनाते हैं, लकड़ी से चीज़ें बनाते हैं और बुनाई करते हैं। तो वहाँ के फेमस है सिक्किम ज्वेलर्स लिमिटेड राज्य का बहुत बड़ा नाजुक उपकरण उद्योग है। वहाँ पर जो सिक्किम ज्वेलरी है वहाँ का एक मेन इंडस्ट्री है वहाँ की, जहाँ पर पानी और बिजली के मीटर तथा घड़ियाँ आदि के लिए ज्वेल बेयरिंग बनाई जाती हैं। राज्य में कई सहायक इकाइयाँ स्थापित की गई हैं जिनमें घड़ियों के लिए ज्वेल्स बनाए जा रहे हैं। इस क्षेत्र में विकास के लिए सिक्किम औद्योगिक विकास और निवेश निगम लिमिटेड कुटीर लघु मझोले उद्योग लगाने के लिए दीर्घावधि ऋण उपलब्ध कराती है, यानी कि सरकार वहाँ पर अगर कोई अपना उद्योग खोलना चाहे तो उन्हें ऋण भी प्रदान करती है। पूरे पूर्वोत्तर राज्य में राजनीतिक स्थायित्व, शांति, कानून व्यवस्था से बेहतर स्थिति के चलते सिक्किम निवेश के लिए सुरक्षित राज्य है, यानी कि वहाँ पर इन्वेस्टमेंट करना चाहें तो लोग कर सकते हैं। और उसके साथ ही साथ आप पिक्चर लगाएंगे, देखिए वहाँ के कृषि की और वहाँ के उद्योग की, जो लेफ्ट हैंड साइड पर, राइट हैंड साइड पर हमने जो अभी लिखा वो सब लिखेंगे और लेफ्ट हैंड साइड पर ये पिक्चर लगाएंगे जो आपकी फाइल को सुंदर बना देगी। इस तरह से हम सारी चीज़ों को एक ही फाइल में कवर कर लेंगे। अगर आपको कोई मेन टॉपिक मिला कि कृषि पर लिखिए तो कृषि को बढ़ा देंगे, अगर आपको लिखा है संस्कृति पर लिखिए तो संस्कृति की फाइल मतलब संस्कृति के टॉपिक को ज़्यादा एक्सप्लेन कर देंगे। तो इस तरह से आपकी ये फाइल बन जाती है हमारी sikkim project file, जो कि हिंदी में बनानी है,
ये बन जाती है। तो बच्चों, अगर आपको मेरी वीडियो हेल्प करे आपकी फ़ाइल बनाने में तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें। Thank you.